मुझे मौका मिला यहां हमारे प्रदान मंत्री के घर पे आने का और इन से बाचीत करने का तो मैं कोई political questions नहीं लाया हूँ मुझे जानना है कि as a person, as a human being, एक इनसान के नाते हमारे प्रदान मंत्री हैं वो कैसे हैं? क्या खाते हैं? क्या बाचीत? मतलब उनकी पूरी दिन में जो सब चीजे होती हैं मतलब पॉलिटिक को छोड़के उसके बार में मैं उनसे जानना चाहूंगा तो सबसे पहले सर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मौका दिया है आप से बात करने का मुझे अच्छा रगा कि हम 2400 घंटे राजनीती की बातों नहीं उल्जे रहते हैं तो आपने हलकी फुलकी बाते और अब पॉलिटिकल बाते करने के लिए इच्छा जताई हैं मैं नहीं जानता हूँ दर्शकों को इतनी रोची होगी लेकिन जरूर मैं खुलकर के बाते बताना पसंद करूंगे बहुत-बहुत लोग बहुत कुछ जानना चाहेंगे आपके बारे में क्यूंकि आपके पर्सनल मतलब जो लाइफ होती है कि जैसे कि मैं आपको बता क्या हमारे प्रदान मंतरी आम खाते हैं यह उसका क्वेश्चन है कि आम खाते हैं और अगर खाते हैं तो क्या काटके खाते हैं या ऐसे गुट्ली के साथ खाते हैं वाश बिसन के ओपर खड़े होके गुट्ली के साथ आम खाना उसका मैं जाना चाहूँ कि आप आम खाते ह एक तो मैं आम खाता भी हूं और आम खाना मुझे बहुत पसंद भी है और गुजरात में आम रसकी परंपरा भी है लेकिन जब मैं छोटा था तो वैसे तो कोई आम वाम खरीदना वरिदना तो हमारे लिए कोई उस पकार की को लगजरी हमारे फैमिलिय थी नहीं लेकिन कभी खेटों में चली जाते थे तो हमारा देश का जो किसान है बड़ा उदार रहता है को थे भी रोकता नहीं फिर जोड़ी करता है तो रोकता है अंड़ी का ह्टर पर जो पकी हुई आम थे हें वो खाना हमे ंग जजरा ज्याधा पसंद था यहांने उतारने के बाद पकाया हुआ नहीं, नेचरल कॉर्स में पका हुआ हुआ है, और फ़े पुरा का पुरा, अजब तब तो ही हाईजेनिक की है, कोई समझ भी नहीं थी, कि दोना चाहिए, डिकना करना कुछ नहीं समझते थे, ऐसा ही अपना कर लेते थे, लेकिन बात म आप फिल हाल में मुझे सोचना पड़ता है कि इतना खाओ या ना खाओ, नरेंदर जी, मैं आपसे यह पूछना चाहूंगा, कि आपने कभी सोचा था कि आप प्रधान मंत्री बनेंगे, कभी आपने सोचा था, और सोचा भी था, तो कौन से साल में, कौन सी उमर में आपने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है, शायद जो बन जाते हो, सब के जीवन में ऐसा होगा, मैं नहीं मानता हूँ कि हैने कोई एक दिम फैमिली ही, उसी प्रकार से बैग्ग्राउंड बाली हो, और किसी के मन में इच्छा जखती हो, तो बहुत स्वाभा बिखे है, प गुड़ खिला देती है, कि चलो बेटे को वहाँ नोकरी में गई, क्योंकि उससे जादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा, गाउं के बार कुछ देखा नहीं सा, यह तो यक्सी यात्रा चल पड़ी और देश मुझे लेता चला गया, तो अपने आपी बनते चले गए, सब जिम मेरी दुनिया, आज की जो राजनीती का तौर करें उसमें यह सब बढ़ता ही नहीं जी, मुझे भी आफिर हो रहा है कि देश मुझे इतना प्यार कैसे करता है और इतना सारा क्यों मुझे देता रहता है, यहां तक मैंने पड़ा है, आप सन्यासी बनना चाहते थे या आप आप सोल्जर या आर्मी में जाना चाहते थे, ऐसा कुछ पीता है, यह आपके बाद सही है, बच्पन में मेरा एक स्वभाव था, किताबे पढ़ना लाइबरेर चला जाता था, तो बड़े-बड़े लोगों के जीवन पढ़ना यह शौक रहता था, कभी फोज वाले इतने में 1962 का वार हो गया, तो हमारे हां से दूर एक महसाना स्टेशन है, मेरे गाउं से, तो वहां स्टेशन पर है, सब लोग जो फोज के लोग ट्रेनों में जाते थे, उनका पड़ा सथकार करते थे, चाह अगर तो मैं भी चला जाता था, तो जाकर के मैं भी वो, तो मु अधिशा में सोथा था, इतने में एक बार मैंने कहीं पड़ा कि गुजरात में कोई साइनिक स्कूल है, उसमें आप दाखिल हो सकते हैं, तो हमने अपनारे उस समय साथ एक रुपया, दू रुपया से उसका सारा जानकरी अमंगवाते थे, अब हमें तो अंग्रेज आती न बड़ी वेक्ती से मिलने से कभी संकोची नहीं होता था, आए ज़े फिर चला गया में भार, यह बास सही है कि भीतर मन में था, तो मैराम कृष्ण ने मिशन में चला गया, एक स्वामी आत्मस्थान अंजी हुआ करते थे, अभी उनका करीब हंडेड एर उमर में अभी स्व बार हो आया था मैं, तो वो बढ़ा बहुत मुझे प्यार करते थे, समझाते थे, जिनगी क्या है, टिकना क्या है, आए रामकृष्ण ने अच्रम में को समय रखते थे मुझे, विवेकान जी जिस कमड में रहते थे, उसमें मुझे घंटों तक बैठने क्लिए मुका देते और यह सब 18-20 साल, 22 साल की उमर महीं करता रहा मैं, लेकिन कुछ confusion भी था, कुछ इरादे भी थे, कोई guidance भी नहीं मिल रहा था, लेकिन मन में सवाल खुद प्यादा करता था, जब आप खुद धुनता रहता था, ऐसे भठकता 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 यहां पोच रहाँ. आपकी लाइफ को मैं अभी आपकी बात में सुन रहा हूँ, मुझे लगता अगर आप प्रदान मंत्री नहीं होते होते हैं, जिस हिसाब से आप बता रहे होते हैं, तो सन्यासी जदा लगते थे, अन्दर सन्यासी बन जाते थे, अगर आप. वैसे, मैं क्या बनता यह कहना कठिन लग रहा है, क्योंकि जो सोचा नहीं वो बन गया. वो तो हमेशा होता है, मेरे साथ भी मैं भी आपको अगर एक किस्सा सुनाओंगा, तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है, मैं क्या बनने वाला था, मैं एक मार्शल आट का टीचर बनना चाहता था, कहां मैं फिल् गुस्से में आप क्या करते हैं वो गुस्सा निकालने के लिए किस पे निकालते हो और कैसे निकालते हुआ है, मेरे लिए ये, कभी कोई कहेगा, कि मुझे गुस्सा नहीं आता है, तो बहुत लोग को सर्प्राइज होता है, आपको गुस्सा नहीं आता है, मैं बताता कहना कि राजी, नाराजी, गुस्सा मनुष्य के स्वभाव के हिस्से हैं, जिन्दगी उसके बिना हो नहीं, हर प्रकार की चीजे हर के अंदर होती हैं, लेकिन जो मेरा 18-22 साल की जिन्दगी का जो एक बड़ा नपका था, वहां जो मेरी ट्रेनिंग हुई इसी बाते थी, जि आपके जीवन में स्वभाव में इस्वन ने सब दिया है, अब आपको तय करना है कि जो अच्छी चीज है, उसको बल देते हुए कैसे बढ़ना, तो फिर ये चीजे हैं जो नेगेटिविटी नाती है, वो रूकती है, मैं कह सकता हूं कि मैं इतने लंबे समय तक मुख्य मत रहा है, लेकिन चपरासी से लेकर के प्रिंसिबर सकेर्टरी तक मुझे कभी गुस्सा व्यक्त करने का अफसर नहीं आया है, कभी नहीं आया है, लेकि मैं आपको बता हूं, बाहर जो आपकी छवी है, वो एक बहुत ही स्ट्रिक्ट अडिनिस्ट्रेटर के नाम पे है, स्ट अपरीग हूं, डिसिप्लीन हूं, लेकिन मैं किसी को नीचा दिखा करके, अपमानित करके काम नहीं नहीं करता हूं, इसको प्रेजित करता हूं, कभी कोई चीज है, यह खुद हेल्पिंग हैंड के रूप में खड़ा हो जाता हूं, मान लिजे कोई कोई ड्राप ले करका तो फ्रोय नहीं से हुद्धत तो एक ते दूरीगह होता है, रेसरे एंअचा रहे हूं, फहां जूद गाता है, बार ऊपने करें तो कैसा रहे गा, आपको क्या लगता है। यह और तो कैसा होगा, तो क्या होता है, मेरी दस मिड़ पहली इंवेस्ट हो जाती है, लेकिन वो मुझे समझ पाता है तो अगली बार जो आता है तो मुझे मेरा समझ नहीं जाता है वो मेरी कलपना के अनुसार चीद लेकर कर आ जाता है तो एक प्रकार से मैं कोई लेकर आता है तो उसमा से सिखता भी हो और सिखाता भी हो और मैं अपने टीम बनाता चल जाता हो तो मेरे प्रेसर है, स्ट्रेस है, वो नीचे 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 डिवाइड होते चले जाते हैं, तो मेरे पास कुछ बट्टा ही नहीं है, तो मतलब आपको गुसा इतना गुसा नहीं आता? मैं अंदर तो होता होगा, मैं व्यक्त तो करने से अपने आपको बहुत रोकता है, होता क्या है जी? कभी माननों एक मीटिंग में आपने गुसा कर दिया, गुसा कर दिया तो मीटिंग का एजन्ड अवगरे सब छूट जाता है, हरे के मन पे वो दो-तीन मिनित की समय रहता है, वो इचाया रहता है, वो बहुत नुक्षान करता है। मैं जो मुझे गुस्सा आता है तो मैं आपको पता हूँ गुस्सा एक निकालना बहुत अच्छी बात है मैं चोटा मुखर बड़ी बात मैं आपसे बहुत चोटा हूँ और मैं कहूंगा कि आप गुस्से को जो है अंदर ना रखे उसे निकाले जैसे मैं निकालता हूँ, क्या करता हूँ, एक boxing bag घर पे रखा हुआ है, जितना हो सकता है, सुबह साड़े चार-पांच बजे मार लेता हूँ, और अपना गुसा निकाल लेता हूँ, और फिर थक हार के बस, या कभी समंदर किनारे चला जाता हूँ, और जोर से चीकता हूँ कोई भी नहीं होता है? ने, इसके लिए कारक्ट रेगा है, मन की स्थित्जी के लिए, इस तो होता है चेहरे पर बाड़ी पर गुसा होना और शब्दों में वेक्त होना, दूसरा होता है आपके emotions को, मैं अपने अंदर एक चीज़ डेवलप की थी, ऐसी कोई घटना है जो म मुझ ऐसा नहीं करना चीज़ और कभी ego बीच में आता है, तो मैं वेक्त भी नहीं करता हूँ, मनुष्य है, मैं क्या करता था? अकेला कागेज लेकर बैठता था, उस सारी घटना का वर्णन लिखता था, कैसे हुआ, क्या हुआ, मैंने क्या किया, क्यों किया, खुदी, और उसमें जश्टिभाय करने की कोशिस नहीं करता था, फिर उसको मैं फाड़कर के फाज देता था, पढ़ता भी नहीं था दुबारा, फिर भी मेरा मन सांदी होता था, पूरी कथा दुबारा लिखता था, तीन पेज, चार पेज, पाआठ पेज, उसमें उस सारी घटना करम को दालके पूरे पेपर पर फिर से एक बार जीवन्त कर देता था इससे क्या होता था कि वो चीजे मेरी जो emotions है उस कागज के अंदर आकर करके जल जाती थी तो मैं एक प्रकार से फिर उसके उस प्रक्रिया के धर्म्यान जो पहले मुझे सट लगता था क मैं सच हो दो-तिन बार लिते की पएड़ जा लगता है मैंृ तैसी собой कर लेता है तो मतलब यह यह औपका तरीकそう आ है हाओ यहा और वो नहीं रहा इतना समय नहीं है यानि मैंने अपने आपको ट्रेंड उस प्रकार से किया था इतना बड़ा आपका घर है जैसे मैं अपने घर पे अपनी मां के साथ रहता हूं आपका मन करता है सर आपकी मां आपके भाई आपके सारे जितने भी दरिश्टियार हैं आपके साथ घर पे रहें है कि अगर मैं बन करके घर से निकला होता तो तो स्वाभाय विकरेट से मेरा मन रहता है कि बहुत सब वही रहे मैं जिंद्धी की बहुत छोटी आई मैं सब को छोड़ चुका हूँ बहुत छोटी आई उसके कारण वो जिंद्गी ऐसी थी जो टोटली डिटेच बन गई है और इसलिए जिसको कहें लगाओ मोहो माया क्योंकि मेरी वो जिंद्गी में जो घर छोड़ करके निकल गया था वो जो ट्रेनिंग हुई वो उस प्रकार के हुई और उसके कारण एक अवस्ता के बाद छोड़ना है तो मुश्किल जाता है उस समय जब छोड़ा तब तकलिफ होई होगी लेकि अब जिंद्गी वो बन ग करते हो और मैं यहां क्या करूगी तुम्हार साथ रहें के अपना चली जाते हूं अपने पुराने गाउं के जो लोग है को विया मिलने आते तो बाते होती है अपनी बाते होते तुम्हारे साथ में क्या बात करो तो स्वाब आई हुए कि इसे का मन मेरे साथ नहीं लगेग मुझे अभी भी याद है मैं आपसे जब पहली बार आपसे जब मैं मिला था तो मैं गुजरात मैं आपसे पहली बार मिला था जब आप तो उस वक्त एक या दो मतलब मैंने आपको एक दो चुटकुले सुनाए थे और आपने भी मुझे एक चुटकुला सुनाय था तो मैं यह जानना चाहता हूं कि आपका हुमर अप प्रधान मंतरी बनने के बाद इंटैक्ट है आप मेरे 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 परीवार में मेरी एक विश् यार बड़ा काम करवाते हैं तो वो जो एक बहुत स्ट्रिक्ट अड्मिस्ट्रेटर एक स्ट्रिक्ट हैड्मास्टर ऐसा लगता है मतला हाथ में छड़ी होगी उनके तो अभी भी आपका हुमर एक बात है यह जो चबी बनाई यह वह सही नहीं है अच्छ वो अलग बात है है सही नहीं है और और कोई यह कहता है कि मैं काम करवाता हूं शर्म सही रूपमें अनालिसिस नहीं कर रहिए पo यह कहें काम बहुत करना पड़ता है उस ही ऀस्थे सच्चा ही है लेकिन मैं किसी को दबाव नहीं करता हूं लेकिन वह जब खुद मुझे को देखते हैं पहले जैसे आफिस से आम तोर पे प्रधान मंतरी छे साथ बेज निकल जाते थे दो पर मैं भी एक दो घंटे वो ऑफिस में नहीं रहते थे क्या सबसे जाता हूं देर रात तक बेरता हूं तो वह भी देखते हैं लगता है क्या थे उनको लगता है श्रूद करते हैं तो कवे लगता है को एक प्रकार से एक टीम का स्परीड मन जाता है एक एक वर कल्चर आप डेवलप करते हैं मेरे आसपास में वर कल्चर डेवलप होता है और वो मैं खुद काम करता रहता हूं उसके कारणा होता है स्ट्रीक ने डिसिप्लीन थोपने से नहीं आती है क्योंकि मैं जिन्दगी मैंने हुमन डिसोर्स डेवलप्मेंट में ही अपनी जिन्गी खापाई है आप लोगों को अचा जूट बोलके लिए इंप्रेश भी नहीं कर सकते हो लंबे अर्शे तक वो सब देखते हैं आपको कि या बात ऐसी करते हो करते हैं तो आप जैसे हैं वैसे रहो और उनसे काम के लिए हां मैं काम के समय काम में रहता हूं इसलिए धरूदर की बातें समय खराब नहीं करता हूं मैं दूसरा मान लीजिए मैं मिटिंग कर रहा हूं और कोई मोबाइल फोन अपना समय बिगाड़ रहा है तो मैं फिर उनकी दर्व जाए अच्छा बताई अभी मैं जो विचार कह जाता है क्या हुआ तो उनको लगता है था मुबाइल फोन में मैं जीटर देख रहा तो तब से मेरी मिटिंग में समय लोग समचिए मैं किसी से भी मिलता कोई भी वेक्ते आएगा मेरा कभी बीच में फोन नहीं आता है मैं किसी कोई नहीं करें मान तो मैं मैं भी आपसे दो तीन बार मिला हूँ आपने मनलब एट जग तो यह मैंने डिसिब्लीन खुद के जीवन में नाया तो सामने बाले को लगता है क्या रही है टोटली मेरे लिए डेडिकेटर था इनोंने को उप्योग नहीं किया इन में हलका कर देता था यह मेरा एक सोभाव था आज भी मुझेव करना का मजा आता है शब्दों से खेलना वगरे पर अब क्या हो गया है जी हर चीज के अलग अर्थ निकाले जाते हैं आधा दूरवाग के उठाकर के उशाल दिया जाता है तो अब डर लगता है कि कहीं कहीं जाकर के इरादा वो नहीं होता है हसी मजा कहावत सब होना चाहिए लेकिन अब दूर्प्योग हो जाता है तो अज ये सोशल मीडिया के वज़े से लोग कोई भी शब्द कोई बी उल्टा सीधा करवा कि मेडिया के बज़ाए टी आर्पी वाले परेशाने टी आर्पी वाल उनके लिए यह उरा बना हुए दुनिया में वह तो बड़ा अलग है मैंने वह अरा रखा नहीं है मैं दोस्ता ना करता हूं तो मैं उनको चुटकुले सुनाता रहता हूं कभी कुदी साह ओपोजिश्यन पार्टी में आपके कोई दोस्त हैं बहुत दोस्त है बहुत अच् करें की बात है जी अब तो मैं मुख्य मंध्री भी नहीं थी था किसी काम से मैं साइद पार्लामेंट गया था और गुलाम नभी आजाद और मैं बड़े दोस्ताना अंदाज में गप्पे मार रहे थे पर हम बाहर निकलते हैं तो मुझिया वालों ने पूछा कह रहे आप लोग इत्रे पके दोस्तों मार पे हो तुम तो बहुत है आरेजस वाले हो एक गुलाब भी से तुमारी दोस्ती क तो फिर गुलाब नभी ने अच्छा जवाब दिया है हम तोनों खड़े थे देखो भी भाहर जो आप लोग सोथते हो ऐसा नहीं है शायद एक फैमिली के रुप में हम लोग जीतने जुड़े हुए हैं सभी दल के लोग वो शायद भाहर कल्पना निकर सकते हैं आपको हरा ऑख दो कूरते भी भी ने बहती है अच्या यह वरा तो बैंगली मिथाईयों की चरचा चली तो आज युँख वी तीन चार बार कोई बंगली नहीं मिथाई होगी तो स्पेशली धाका से मुझे बेढ़ देती हैं अच्छा वाशा स्पेशली बड़ा आग्रा करके हैं तो बंता दीदी को पता चला हूं तो वह भी साल में एक दो बार मेरे लिए कुछ नो कुछ बेंगाले मिठाई जुरू बेढ़ देती हैं मुदी जी मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगा मैंने यह सुना है जब मैं पिछले साल मैंने यह सुना था कि जब आपricia bzw गूजरात के सीम से आप निकल के प्राइम अनिस्टर जब मने थे तो आपकी जो जमा पुझी त्थी आपके बैंक में करीब Lablike रुपे थे और वह कि किस लाख आपने अपने स्टाफ की बच्चियों के नाम पे एफडी या उनको बांट दिये थे तो आज मैं जाना चाहूंगा आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं आज आपका बैंक बैलेंस कितना है इत्त यह आदे दूरी बात है अच्छा आदे दूरी इसलिए है कि जब मैं गुजरात से स्केम के रुपे निकला वैसे मैं मेरा कोई बैक अकाउट नहीं था कि स्कूल में मेरे गाउं में कि देना बैंक का ब्रांच खुला जैं तो स्कूल के अंदर वह देना बैंक के लोग आय कि हम तो कभी पैसे जमा नहीं कराया, आप गाउं छोड़के चले गए हम, बैंक में हमार आइकाउंट बना रहा, तो उनको हर साल वो केरी फॉरवर्वर्ड करना पर तो लिखा पर टिकन ने परती थी, वो मुझे ढूंगते रहते थे कि बैक आइकाउंट बन करना इसको बु मेरे पास आए, बोले साथ जोड़ा सिगनेजर कर दीजे, आपको एक बच्पन का बैंक अकाउंट पड़ा हुआ हमको बन करना है, तो मेरी बैंक अकाउंट से दुनिया यह रही है, लेकिन जब मैं CM बना, MLA बना, तो फिर जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया, तब ब मेरा स्टाप देखता था, जब मैं निकला वहां से, तो मैंने मारे अफसरों को बुनाया, मैंने अभी मेरा तो है नहीं, मैं ले जाके क्या करूंगा, मुझे तो करूप्योग है नहीं, तो मैं यह दे देना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहार भाई, ऐसा मत कुच है, मैंने मैं करूंगा क्या हिसलिए जागा, तो खैर अफसर लोग मेरी इजयत करते थे ज्यादा बाहस नहीं कि चले गए, शाम को एक सिनियर अफसर को लेकर गया है, मिलने के लिए, फिर उन्होंने तीन तीन लोग थे, जै समझाएं कि बोले मुझे खा मुदी जी, ठीक है आपको ज़रूरत नहीं पढ़े लिए, आपके पर इतने कॉंट केशी चल रहे हैं, गुजरात में, वकील भी इतने महंगे होंगे हैं, आपको कभी न कोई पैशो की ज़रूरत पड़ीगी, पद पर तो कब रहो का, कितना रहो गया आप, और बाद में मैं कोई नहीं देगा आपक मेरे अपने जेव से दे दिया, और मैंने कहा कि यह जो हमारा सेक्रेटरेट है, उसमें जो ड्राइवर है, प्यून है, उनकी खास करें के बच्चिया, उनको यह स्विक्षा देख्षा के लिए खाच करना है, तभी वो फाउंडेशन साइद बनाये हुआ है गुजरात सरका और उसमें से वो मदद कर भी रहे हैं, फिर वहां मुझे सरकार के तरफ से MLA को एक प्लॉट मिलता है, पैसो से मिलता है, लेकिन कम पैसो, वो प्लॉट मिला, तो मैंने पार्टी को कहा, यह लेलो आप, आपको दे दे रहा चाहा, मुझे कुछ यह नहीं, तो मेरी वो प्रक प्लॉट में लटका पड़ा है, शायद वो जमीन किसी को दे नहीं सकते है, इस प्रकार का कुछ भाई मुझे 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 मालूम नहीं क्योंकि मैं रूची नहीं लेता, लेकिन जब भी वो क्लीर हो जाएगा, तो मैंने वो भी पार्टी को देना तर्किया हो है, तो सब सच में गुझराती है ना, क्योंकि गुझराती जो होते हैं, वो पैसों के लिए बहुत सही रहते हैं, मैं नहीं बन्ता की, मैं आपने इमना प्लॉट दे दिये, आपने पैसे दे दिये, तो आप, क्योंकि मैं आपको अगर आप इजाद़ दे तो मैं एक छोड़ा चुटक मैं ठीकरी तुकान पे कौन है, सारे कि सारी ही आ गगे हो तौ मेरे दुकान पे कौन है कि मैं मानने को तयार नहीं हो कि क्योंकि मैंने देखा है गुजराती मेरे बहुत सारे गुजराती दोस्ते गुजराती जो होते हैं वो अपने पैसों को बहुत सही संभाल के रखते हैं वो अपने पैसों से दूर नहीं रहते हैं वो अपने पैसों से दूर नहीं रहते हैं यह यह बहुत बड़ी हुए। अबहर यह चुटकुल्या चलता है। कि एक बार प्रित्रम प्रोट्रेन आई। रेल्वेय ट्रेन में तो उपरी बर्थ में कोई पैसेंजर स्वया हुआ था। उसने देगा स्टेशन आया। तो उसने खीड़की में आवाड लगा किसी को पूछा कि कौन सा स्टेशन आया। तो उसने का चार आना दोगे तो जवाब दूगा। तो पहले जवाब की जरूर नहीं अमदाबद होगा। समझ गया। तो यह बिलकुल बात सही है। और एक बता बताता हूँ। यह किसी के आलोचना कने लिए नहीं है। लेकिन कोई वियारथ निकाल सकता है। और यह सत्य गट्रा में से बना हुआ चुटकुला है। बहुत साल पहले वैसे मेरी जिन्गी ऐसी थी थी हाफस्लीव का कुर्टा और पैजामा जूते और थेला यह सही मैं रेल्वे में भटकता रहता था। और डाड़ी रहती थी। तो मैं पूने स्टेशन पर उत्रा हूँ। और मेरे पर ज्यादा सामान तो था नहीं मेरा एक वो जोला थे कखवार था हात में। तो मैं पैदल चला जा रहा था। मुझे पूने में आरसेस दप्तों में जाना था। तो मैं पैदल ही जाना था। तो एक आर्टरीक्षा वाला धीरे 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 साथ चलता था। फिर करीब सो दो सो मिटर गया होगा और उसने मेरा ध्यान गया मैं कि यह एसे केसे चला रहा हो जोली मेरी स्पीड से मैंना था भाई आपकी आपकी वाटरीशा खराब है क्या प्रोब्लेम है आपका तो उसनों कि आप नहीं मेठो गया मैंना तो भर्रही आप समाजवादी हैं मैंना तो जो समाजवादी लोग से स्पीड सेडि़ आपकी स्टेशन उसनों किस आपकी मैं समाजवादी लोग shark intelligence वो स्टेशन बप्लिक एंअरु आपकी मैं बाठते हैं दूर जाकर गुप बैठ जाते हैं। क्या सब्यूद? लोगों के इंप्रेशन रहे के वो महनत करते हैं, साथगी वाले हैं। तो बोले मुझे भी लगा रहे हैं आप समाजवादी हैं, तो औरों के तरह आपकी थोड़े देर के बाद बैठ जाओगें। तो बोले इतनी मैं चल रहा था। तो जब उसने मुझे पजाब समाजवादी हैं, तो मेरा तुरन जवाब था, मैं अम्दाबादी होगो। आजिए साथ, एक ठोड़ा चलते चलते बात करें आपसे। साथ, आपसे मैं पूछना चाहता हूं कि अगर आपको कभी एक अलादीन का चिराग मिल जाए, और जिन कहें कि आपके तीन विशिज हैं, तो वह आपके तीन विशिज क्या होंगे। देखे, अलादीन चिराग मुझे मिल जाए, और सच्मिन में उसके पास ताकत होगी। तो मैं उसे कहूँगा, कि तुम जितने भी ये समाज सास्त्री है या जो एजुकेशनलिस्ट हो, उनके दिमाग में भर दो, कि भावी पीडी को ये अलादीन चिराग वाली कथा सुनाना बन करे, कि ऐसा कोई अलादीन होता है और इशा इच्छा ये पूरी करता है, मैंना क उसको महनत करना सिखाओ, मैं कभी एक्सपेक्ट नी कर था आप ये जवाब दो, ये लगाए आपको ये तीन विशिज आप सोचोगे, क्या है तीन विशिज लेकिन ये एक बहुत ही सही तरीका है, आलस्पना जो होता है, वो यही चीजों से आता है, यार, I wish मुझे ये मिल परिश्रम का है, जी, हमारी यहां यह नहीं है कि बहुत ही कुछ आपकर को कुछ दे देगा, अज्वाइज जी, एक ना एक दिन तो सभी को रिटायर होना होता है, आपको भी रिटायर होना पड़ेगा, तो आपने कभी पोस्ट रिटायर्मेंट प्लान सोचा है, कि आपने जब यह सब कुछ खतम हो जाएगा मतलब आप पॉलिटिक से समयास ले लेंगे तो आपके आगे जाके आपने क्या करने एक बड़ा इंटरस्टिन चीज बताता हूं आपको हम लोगों की एक मिटिंग थी इनर सरकल की अटक जी थे अडवान जी थे राजमाताश इंद्या जी थी शेकंदर बग्त साथ थे प्रमुद भाजंदी थे और उसमें सबसे छोड़ी आउगा मह रहता था तो बाते चली उसमस ऐसे एक अभी मिटिंग शिरू हना बाकी था तो शबने कुछों के अपना बताया प्रमुद माजन इसको बड़ा लोगों को खुरुद फुरुद देर की निकालते थे अच्या परमुद जी की व्यक्तितों की विश्यस्ता थी उनका जीवन बड़ा विवित्ता उसे भरा था अने प्रकार की एक्टिविटी से अपने कि बड़ा वहिसं को जोड़े साथ मुझे पूछा entrepreneurs मेरे काषिन है को मजे कुछ नहीं आता ह। यह कभी इस चारे कि यह नहीं मेरे मन में विचाराया और नहीं मैं सोचता हूं और मुझे पक्का लगता है चारी का कान-कान और जीवन का पल-पल किसे ना किसी मेशन में कप हूँगा यह आपने सोचा हूँ यह यह सायद सोचना नहीं है जी मेरी मेरे पाद इलक्षे सिवाए कुछ मुझे पर अब क्या लेकर आ थे यहां इस घर के अंदर इस घर के अधर सबसे वैल्यूबल चीज आपकी क्या रही ठी अगर मैं वैसे प्रधानमंत्री बनते समझें मैं देश में इतने प्रदान-मंत्रेख और मजे मिला है। और मुझे मिला है। देश में इतने प्रदान-मंत्री नहीं हैं, जो मुझे मिला हूँ वह यह है। कि मैं लंबे अर्से तक मुक्यमंत्री रह के आया और मैं गुजरात का लोगे सरवीं चीफ मिनिस्टर ता कि चीफ मिनिस्टर होने के नाते हैं आपको बारी कियों से जूड़ना पड़ता हैं आपको इस्वी अपके सामने सीधी आते हैं सुल्यूशन आपको सीधा करना पड़ता है यह तजुर्वा शायद मेरे पहले किसी प्रधान मुझर को इतना सभागय नहीं मिला देवगोड़ा साप मुख्यमंतिर रहे थे लेकिन बहुत अल्पकाल के लिए मैं बहुत लंबा रहा हूं मैं सबता हूं कि इसने मुझे देश की सेवा करने के लिए बहुत बड़ी संबल दिया बहुत बड़ी ताकत दिया यह मैं अपना एक मान सकता हूं कि महां समय लेकर जाया यह जो देश के काम आ रहा है आप जैसे मैं जानता हूं जैसे मैं आपके एक स्टाफ मेंबर से भी बात कर रहा था आप तीन या चार गंटे तो सोना एक आममन एक शरीर को चाहिए चाहिए आप साड़े तीन गंटे ही सोते हो जानने वाले लोग है यह हमारे जो अब सरकार में आया हूं तो दॉक्टर भी रहते हैं उन सब का मेरे से यह की आगरा रहता है कि मेरी नीन में बढ़ाऊं कि राष्टती उबामा उर करा रहते हैं जब मुझे मिले तो वह भी सबसे पहले मेरे से इसी के मुझ गया हूं मुझे मुझे जो आपर हुआ कर आटे हैं эп मुझे तो आरिकर कशे। गह करता है जी तू अशे को तु यह ऐसा क्यों कर आप करा है? खुम्हाइं करते रहूंके लेकिन तुमपनानुक्षान कर रहे हैं मिलता है तुम मेरी बात मानते हो कि थो निंद कर नी बढ़ाई. आप निमए हम बाड़ी संहे हो गया है है अटो को नींदे आती और या साड़ी तीन, छालो में बोटने काया है? नहीं. इतना, इतना, नॉर्मनी देखा है आपने कोई भी बेक्टे उड़ता है, हाथ परी देरूदर करता है, आउंखे एसे एसे करता है, मेरा कुछ नहीं, आँख खुलती है, फिक्ष्ण अब सेकन मेरा पहल जमीन पर जमीन पर देखा है, बहुट जाता हूँ अपने विस्तर पर सब्सक्राइब करें जिस जिन्दगी को मैं जी रहा था उसमें से शाहिद डवलप हुआ है अब वो मेरा मेरे मेरे शरीर का वहिसा बन गया है तो लेकिन मैं जैसे आपने का रिटार्र होने के बाद क्या करोगे तो पहला काम मैं नींद कैसे बढ़ा हूं इस पर सोचूंगा क और यह जाना चाहूंगा वैसे कई लोग जाना चाहेंगे कि नरंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है तो वो क्या लेते हैं आप हैरान होंगे मैं बहुत ही फिर वही कहूंगा मैं ऐसी कठीन जिन्गी जी कर क्या आया हूं तो डॉक्टर क्या होता है यह महंगी क्या होती है सौफिस्टिकर्टर क्या होता है वो सब आप अरुवेधिक भी बहुत इश्वास कर दोगता था है अब आप जब पहाड चड़ते हैं तो पैरतुदर करते ही हैं कितनी आदी हो लेकिन उंचाई ओपर जाते हैं तो अब जो अख्यला इंसान हो क्या करेगा अग कि मानिसवालित वाले कुछ नी गराता है अब मैं क्या करता था था एंचाई नी कि असे उसको पहर पर बांत देता था पुरा और बिच में एक छोटी लखडी तोड़ कर गे पैड से लगा जए तब इसको मैं करू करता था, तो प्रेसर आता था, ऐसा पूरे बोड़ी को मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका रखता था, तो ऐसी चीजे में इवोल करता था, अपने जिये, मैं बहुत साल पहले कैलास यातरा पे गया था, पैदल, टोटल यातरा करीब थाजन किलोमेटर का था, पैदल कुछ और भी लोग थे, बड़े धनी लोग भी वहां कभी कभी आतरा में आते थे, अब बहुत बड़े-बड़े महंगे वो चंब्री बचाने के लिए सब लेकर क्या हुए थे, मेरे पाद तो कुछा मेरे पाद केस्टर ओल था, और वो भी रो, सिधा वो घानी से निकाला हुए तो उसकी मैल भी बहुत खराब होती है, तो मैं उसी को लगाता था, अब ये लोग आज में छठे दीन मूह नहीं दो सब्सक्राइब कि उनकी चंब्री जहल करके निकली करके नटक गई थी तो बड़े परिशान देते थे, मुझे कुछ नहीं होता था, बड़े महें सब्सक्राइब करता है, जो काम होता है तो मैं घरम पानी पूरा समय पीता है, घरम पानी पूरा समय पीता है, घरम पानी पूसमें कुछ है, कुछ नहीं, कुछ सिम्पल घरम पानी, दूसरा हो सके तो फास्टिंग करता है, फास्टिंग यानि एकदम से, सिवय पानी कुछ 20-24-30-26 जादा नहीं करना पर तीसरा क्या है इस सर्सों का तेल होता है उसको थोड़ा गरम करके थोड़ा गरम करपे रात को दो-ती बुन नाल जाल देता जहन बहुत होती है लिकिन यह मेरा बाजिन के आदफ है जीने के आदत है मैं कुछ चीजं करता हूँ, तो मैं चाहूंगा पूछना चाहूंगा आपसे मैं एक मैंने चीज फॉलोग कि की है जिसको कहते हैं की ग después 7 12 5 Incinku!! चालीस यानि 7 बजे मैं ब्रेक फास्त कर लेता हूं बारा बजे में अपना लंज खा लेता हूं और पांच बजे डिनर खा लेता हूं और इंटू चालीस यानि कि जब भी एक गर्सा खाता हूं उसे चालीस बार चबाना है तो ये मैंने अपने शास्त्रों में पड़ा है कई लोगों से बात किया तो आप इससे सहमत हैं बिलकुर सही रास्ता आपने चुना हुआ है हमारे देश में मुलादत यही है ये बेस्टन जो बड़ आया उसने फिर धिरे धिरे इसमें ये ये बड़ाव किया कि लोग किसान आज भी गाउ में सुर्यास्त के पहले भ्रयास्त के पहले खाना खा लेता है और दिन में भी आपने देखा होगा किसान सुबह एक प्रकार थे फिसको आप नास्ता कहते लेकर अच्छी उसका वो भोन्चसा ये वोता है तो काफी मातरा में बड़े बड़े रोटियोल और सब्जी और चत्मी कुछ लेकर के थेच चलाई तो दीन में थोड़ा सा लेकर के उसकी पत्नी सर पुछ रख कर जाती है वो पुरा भोज़ नहीं होता है थोड़ा होता है या आज भी हमारे देश में परंपर है यह आपका फैशन स्टेटमेंट बहुत बढ़िया है मनलब डारी वारी एकदम सही किया हुआ और मनलब कभी-कभी मैं देखता हूँ आप हाफ स्लीव कुर्ता पैनते हैं ज्यादा कलके हाफ स्लीव कुर्ता पैरते हैं तो यह जो पैशन यह जो है यह जो आपकी जो शेविंग और यह अन्यादर में टकारी आपके ने कीजिक जी खोक्ता पाड़ मतवे खालस ж Philadelphia यह जो अभुए कर ने कुछा सवाल पूछ जैसे में बहुत अच्छा सवाल पूछा यह सम्मक्राई कि जयो अब श्टीख घू गुं अभुस्सा करता हूँ है यह जो एक चबी बनाई गही है ब दूसरी सभी मेरे इन कपड़ों की दुनिया को लेकर बनाई गई है, दरसल क्या है, मैं छोटी बैग मेरी जिन्गी थी और मैं ट्रावेलिग करता लेता था जो आपने बता जो लेता और तुम मैं देखता था कि एक तो मैं कपड़े खुद होता था, सीम बना तब तक मैं कप आपड़े तो फिर मैंने केसी सोचा कि लंबी बाहें रखता हुआ तो मुझे इतना जादा धोना पड़ता है, दूसरा मेरे बैग में वो जगाा जादा लेता है, मैं ऐन्कुद ही कड़ दिया था अच्छव जगा जादा लेता है इसलिए अपने उसको मैं ने काड़ दिय अब वो बाद वो पैशन पर गया थी। इबाद सही है कि मैं धंग से रहना ये मेरी प्रकूरती थी। शाइद एक कारण ये भी था कि गरीबी के कारण कभी-कभी इंफेरिटी फिर होती थी लोगों के बीच पे। तो उसको ऊवरकम करने के लिए शाइद साइकोलोजी यह जाई होगी बच्पन में ऐसा मुझे रखता है कि मैं क्या करता था अब हमारे घर में वो प्रेश करने के लिए कुछ था नहीं तो मैं यह बर्तन का जो लोटा रहता है उसमें कोईला भर देता था गर्म कोईला और उसी से कप्रों को प्रेश करता था पहन के जाता था लिए कि जूते नहीं तो मेरे मामा एक दिन आये घर पह पता नहीं उनका मन कर गया तो उन्हों मेरे जुते ला दी है कि कैनवास के सफेज जूते आये तो अब देता पहनी विलते होंगे यह लिया है इस थोड़ी दिन में तो घंदे होना शुड़ू है मैं क्या करता था चलास्रूम में कि विच्छ चड़ी जाते थे मैं रुका रहता था और टीचर जो ब्लैक बॉड पर लिखता है तो बाद में जो चोटा चॉक श्टिक का तुकड़ा रह जाता है वेसे फैंक देता है हाँ तो मैं उसको इखटा करता था वो चॉक श्टिक के उन ले आता था और हर दिन सूबे चौक्षिक जूतों पर लगा देता था और डेली ये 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 कई बार आपसे मिला हूँ आप घड़ी जो है वो अभी तो आपने सही पेनी है लेकिन घड़ी आप ज्यादा करके ऐसे पहनते हो तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उसी को पता चले कि मैं ऐसे गड़ी देख रहा हूँ उसको इंसल फिर दोता है तो मैं उसके सम्मान के लिए हमेशा कॉंसकेस रहता हूँ कि ऐसे चोरी छुपे से गड़ी देखता हूँ आप कोई बैठा है बात कर रहा है और गड़ी देखते हैं तो मतलब कि आप इसको इसको इसारा करें भी बहुत हो गया जाओ तो आप आप इसे रखते हो हाँ तो ये मेरे मन में ऐसा है कि ये किसी का एक प्रकार के हीड़न भी में है बहुत माँटली आप लेकिन आप मांते हो मैंने आपको अब्सर्व किया कि आप घड़ी उल्टी पहनते हो मैं देखा था कई आप सही देखा कि आप अपसे जाना चाहूंगा कि ये जो सोशल मीडिया का आजकल तो पूरा जमाना है और मैंने देखा है कि आप काफी पूछते हैं या लोग आपसे बात करते हैं तो आप खुद देखते हों ट्विटर या इंस्ट्रग्राम या सारी चीजे आप देखते हो सर्म मैं जुरूर देखता हूं और एक प्रकार से उससे मुझे भार की बहुत प्रकार की जानकारिया मिलती है और मैं आपका भी ट्विंकल खन्ना जी का भी ट्विटर देखता हूं और कभी-कभी तो मुझे लगता है कि वो जो मेरे पर गुस्सा निकालती है ट्विटर पे तो उसके एकरण आपके परिवारिक जीमन में बड़ी शांती रहती होगी उनका पूरा गुस्सा मेरे पर निकल जाता होगा इ यह उनके जानना चिने चिनु भाई उन से मैं बहला था वर कारण क्या था यह बड़ा इंटरेशिक्ट कीड़ातमे में बहुत बड़ा अकाल पड़ा था ID 006 6 000 को सामाजी काम करते था तो उस एक कारकम में, मुंबई में एक शजन थे, मिठाई के बहुत बड़े बापारी थे, नाम तो मैं भूल गया, वो उनको लाए थे, और उने डोनेशन भी दिया था, और हमने ऐसे चाज केंदर चालू किये थे, बटर मेल के, बहुत बड़ी मात्रा में, जैसे पानी की प वहां आये थे, तो उसे मेरी उनसे मुलागात हुई थे, काफी बाते हुई थे उनसे के थाथ, तो बरावत प्रकार से उनसे परिचर रहा है, तो आप मतलब खुद भी पढ़ते हो और लोगों को जवाब देते हो, बेलकॉल मैं पढ़ता भी हो और मजा लेता हूँ, आपक मैं ने कहा गुसा तो आता नहीं जादा करके, लेकिन वो जो मीम्स आप देखते हो, तो आपको कैसा लगता है, जैसे देखो मैं कुछ चार-पांच मीम लेके आया हूँ, यह देखिए, यह लिखा है, इस टी सेलर कैन गिव नेशन यूनिटी, एक्वालिटी, सेफ्टी, प लोग आये थे आपसे मिलें, तो सब के लगा दिया तो यह दिया है यह अपने देखा है, यह यह देख रहा है, यह दू है, यह देख रहा हूँगा, तो यह रोयचेटी जो है, यह एक्शन डिरेक्टर है, तो वीडि नरिंदर मोदी जी, और अगले दिन आपको इतन असे जीजा पड़ा सीजा मोटोसाइकल लिया आपने निकल पड़े, तो ये मीम देखके आपको कैसा लगता है? मैं एंज्योई करता हूँ, मैं उसमें मोदी को कम देखता हूँ, क्रियेटिविटी को ज्यादा देखता हूँ, तो मुझे उस क्रियेटिविटी के प्रती है, यह मेरा गोर भी विरोध होगा, बड़ा मज़ा था, क्या बड़े सटिक तरीके से कहा है? मतलब बहुत अच्छे क्रियेटिविटी उनकी है, मतलब क्या सोचते हैं यह लोग और यह ज्टके में सोचते हैं अपको बता हूँ, आप और मैं भी बात कर रहे हैं जबार हमारा ही तो इस सबसे बड़ा बेनेफिट मुझे यह है, कि मुझे कॉमन मेन की जो सैंस है, उसकी जो क्रियेटिविटी है, उसका अनालीसिस है, यह समझने में बड़ा बरना क्या होता है, यह बनी बनाई लोगों के जो परोसी हुई चीज होती थी, फाव स्टार फूर जैसा होता था यह यह पकार से फुटपात्पर का जो चने चबेने और पकोड़ा होता है, बैजा इसके ओपर भी बड़े बीम्स बनेंगे, तो आप तो खरते हैं, मुझे मेरे ले पहली बार होगा, यह मतलब कुछ लोग होता है, इंटेंशन से आपको चुभेशले करते हैं, जानबुच करके, उस समय अपने आपको संतुलित रखने से उसके सारे इरादे फेल हो जाते ह अगर आप उसको रियक करते हैं, रिस्पॉंड करते हैं, उसको मज़ा आजाता है, लेकिन देखा छोड़ दिया, तो उसकी नेंद घरादे मैंने इतनी महनत की, इतना मोदी जी के माल नौच ले वाली चीज की, मोदी के कोई खोई निरा है, तो वो परिशार हो जाता हूँ यहा, फिर वो अपना बंद भी कर देता है थोड़े देर बाद, यह भी बात सही है, बस अब से बात करके मुझे बहुत बहुत मज़ा आप से मैं दो तीन बार पहले भी मिल चुका हूँ, और आज मुझे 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 मिला है आप से वारतलाप करने का, अपकोष घकल बात करके मिल दो कुछ दिखा है, ज्हेला है, घ़कल भी खोया है और साक्रिफाइस क्टीव यह मेरा analysis है जो मैं आपसे भी बात करके मेरा analysis है कि आपके आपके जिन्दगी के आपने बहुत sacrifices भी किये हैं So, I'm glad that मुझे यह मुखा मिला है आपसे बातचीत करने का क्या आप monthly आपकी जो salary में से कुछ आप अपनी माता जी को भेचते हैं हमारी माता जी खुद मुझे देती है आज भी अच्छ वो भेचते हैं जब भी मिले जाओंगा तो सावा रूपया वो पक्का मेरे हाथ में देती है आज भी आज भी और वो हमसे अभी अपरेक्शने करते हैं उनको जरूद पर निया दूसरा मेरे परिवार का कोई खर्चा सरकार को नहीं है वन्ना बाकियों को परिवार का मेडिकल हेल्प मिलता है से मेरे परिवार कुछ लेता नहीं है कुछ नहीं है मैरे दिखाने जी बात है विलकुल तो यह एक प्रकार थे लेकर इसका मटलब यह नहीं कि कोई मांके प्रति लगाव नहीं ऐसा नहीं है लेकिन जीवन ही ऐसा बन रहा है मैंने अपने आप परिवार प्रादेश को अपना परिवार बना लिया है इसे में करना चाहोंगा कि आपको उल्स बचपन में ऐसा कॉन सा खेल धा जो आप खेल थे ले मैं बचपन में संक शाखाउप में जाते लाइसा कया Ponочь अच्छ बड़य अच्छ बज्ज्ञे घ्रары में आउने जिसमें प्री कि आहे हैं जिसमें जैसे एक अट होता एंट इसब सरकल म जो हमारा लीडर होता है वो पूस्ता है आपके राइट साइट पर जो बैठा है उसकी एक क्वालिटी बता को अब है तो खेल लेकिन आपको उसके कान कॉंशियस लेज आता है आप दूसरे के गुणों को देखना चाहिए अब खेलते खेलते ही डेवलप्मेंट होता है इसलि इसलिए शायर करना क्या होता है यह खेल है संग में बढ़िया खेल है बढ़ परमपरागत खेलें को इस अगवालों ने ढूंड़ आशा मैं नहीं कह रहा हूं यह बहुत बहुत काम आते हैं दूसरा मैं योगा से ज्यादा जूड़ गया फिजीकल एक्टिविटी काका इसे डीवलप करते हैं जो इंड़िजल खेल होता है वो आपको एक अलगप्रकार कर लेफ्मेंट करता है वो गरत करता है समय नहीं कर आफ लेग परकार करते हैं तो तो जिनकी जीने के लिए गुरूप वाले गेम खेलने चाहिए एप गेई बढ़े चल जाये लेकिन जुरूर खेलना चाहिए, यह मेरा मत रहता है। अपने कभी गुलिरंडा खेला है? बेलकुल खेलता था, गुलिरंडा खेलता है। हमारे यहां गाउं में खेलते थे, फिर लेकिन जादा तर मैं तैरने के लिए चला जाता था। मुझे पानी पसंद था, तो पैरने के लिए चला जाता था। दो तकारण से, एक तो मेरे परिवार के सारे कप्ड़े मेहत होता था, परिवार के सभी सोगे। तो तालाब में ही पानी था, हम तालाब में चले जाते थे। तो उसके कांड़ वाभावी मेरा स्विमिंग से गया। तो मैं बहुत घंटो तक स्विमिंग कर लेता था। तो मेरे शरीर के जो अगर मुलभूत कहें के डवलपन, बॉड़ी डवलपन जो कहें। वो साइज स्विमिंग से हुआ है। वो गाउवाला स्विमिंग से अपने गाउं में तालाब में नेर हो गई तालाब हो गया वहां के उसी में। मझे अभी याद है आपका मैंने एक युनाइटे डिशन में पहली जो स्पीच देखी ती आपकी आपकी दोजार चौदार में दीती है। प्रदान मंतरी बना और सितंबर में गया था। हमारे अपस्वरों ने में ब्रिफिंग भी किया था। जब मैं अमेरिका पहुंचा तो हमारी फोरेंड मिस्टर सुष्मा जी उनकी मीटिंगी ज्यादा होती थी तो उनको पहले जाना पड़ता है। तो पहुंचने के बाद ही मेरा कोई दूसरे दिन कारकम था। तो मेरा नेचर है। मैं होटल से उतरता हूं कि पहले मीटिंग कर लेता हूं। तो प्रिफिंग के लिए सब बैठे थे। तो शुष्मा जी ने पूछा कि आपका भास्तान को कर लेंगे क्या है। तो वो अड़ गई। उन्होंने बड़ा आगरेन नहीं कि बोले साथ। ऐसा नहीं कल था। आच आपसा लोग बोलनी पाते थे मुझे। किसे नमीजे कहां भी नहीं था। तो यहां एक्स्टम पो भास्न नहीं करना चेह बोलें। लिखी स्पीश होना चेह है। पकड़ करने था। इसमें आपके नहीं चलेगी। आपको मानना पड़ेगा। तो मुझे आपको क्या करेंगी। मैं आपना बता देता हूं मुझे क्या बोलना है। तो मैंने वहीं पर उत्यमाई। मैंने इसके आधाय पर आप बना दीजिए। मुझे स्पीच प्रॉब्लम नहीं था। पढ़ना ये प्रॉब्लम था। मतलब पढ़ना यानि की। यहने पढ़कर के बोलना। मैंने कभी आपको देखा नहीं है। मुझे बहुत दिक्कत होती है। मेरे थौट प्रोसेश इतना तेज चलता है। तो मेरे पहला भाषण जो है। वह पढ़कर के मैं क्या आप हूँ। यहने पढ़ रहा हूँ। आपने देखा हो गए मेरे हाथ में कागज है। सबसे पहले मुझे नेपाल करदाम नेतरी बने कबार। तो हाँ भी मैं एक्स्टेंप बोल दिया था। और वह भाषण आज भी मश्वूर है। नेपाल में पहला भाषण का। तो एक्स्टेंपो वाला भाषण आपका हमेशे आप है। मैंने कभी वैसे देखा नहीं आप। तो मेरे लिए फिर वह इस प्रकार की जो मिटिंगे होती है। उसमें बहुत आवश्यक हो गया। बात में मुझे भी ध्यानमाग भी यह देश का मसला होता है को इदद और शब्द नच चला जाए। तो फिर खेर मैंने बुझे उस डिसिप्लिन को फॉलो करना चाहिए। लेकि मेरे पहले बासर का मेरा रूप भी यह है। फिल्में देखते हैं। अब ही नहीं देख पाता हूँ। लेकिन मेरे गाव में एक थीटर था। और मेरा एक दोस्त था दसरत करके। उसके पिताजी थीटर के बाद स्विंग चना बेचते थे। और हम गाव वाले उनको लक्षमान भाई थीटर वाला बोलते थे। वह बेचते थे तो चना से। उनसे हमारा परीचे था। तो हम बहाँ जाके बैठते थे। और अगर थीटर में दर्शक कम है और जगा बची है। तो फिर वह थीटर के बारी बैठते थे तो माली को कह देते थे ज़र इन बच्चों को बिठा दो रहा है। तो फिर वह मुफत में हमको थीटर में जाने का मुखा मिल जाता था। वह लक्षमान भी जो शिंग चना बीचते थे उनके करद। तो मैं और हमारा दोस्त है दसरत तो हम दोनों चाके बाट के मुवी देखते थे तो बच्पन में मुवी देखने का यही एक हमारा तरीका था। बाद में जिंगी ऐसी बन गई है तो मुखा नहीं मिलता लेकिन शायद एक अभिताब बच्चन जी आय थे जब मैं सीम था। उनका बड़ा अग्रफ था एक पाफ फिल्म शायद तो देखने के लिए उनके साथ में चला गया था। एक बार अनुपम जी खहर आये थे उन्होंने टरीजम को लेकर एक फिल्म बनाई थी वेनस्डेस है तो वो मैं उनके साथ देखने चला गया था। तो ऐसा कुछ हुआ है लेकिन वो भी ज्यादा अपने प्रेम के बिल्कुल नहीं कर पाया। मैंने एक फिल्म बनाई थी आपको मैंने अलका सा कुछ बताया भी था पहले कि टॉलेट एक प्रेम का था फिल्म बनाई थी। मैंने वो मैं खुद देख नहीं पाया लेकिन मैंने लोगों को बहुत कहा। कि देखो भाई सामाजिक जीवन पर कैसे फिल्म में चल सकती और बन सकती है। मैंने पूरे बनाया थे बलके गाने वाने वगएरा ये मा पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था। मैं सोशल मैसेजिंग था अच्छा था। वो तो मैंने रील लाइफ में किया थे लेकिन आपने रील लाइफ में करीबन नौ करोड से भी ज्यादा टॉइलेट्स बनाये हैं। अगरेफ में से भी मैं तो मतलब ऐसा कैसे कि आप जैसे ही आप प्राइम मिनिस्टर बने तो सब से पहले आप ने स्वच्छता के ऊपर बात की तो आपको डर नहीं लगा कि आप पहली बार मढ़ा आप प्राम्मिनिस्टर बन रे हैं। और सबसे पहला मिला फुर्स फ्यू मुद्दज इसी पर रखा हुआ है, सवच्छता पर रखा हुआ है। सवच्छता आपके लिए बहुत माईने रख दियो है। मैं मेरे जीवन में मैंने गांधी जी अगरे जो पड़ा है, और कूल मिला के मैं देखता हूं, कि हमारे देश में बीमारी गरीबी इन सब की चीजों के साथ हिल्थ बड़ा सबसे बड़ा वीशा है लिकिन प्रिवेंटिव हिल्थ के लिए दो चीजे मैं देखते हैं एक स्वर्चता और एक फिटनेश आप अपने शरी को फिट रखे तर बनाई यह तो बाकी आर्थिक परस्टनल है जिन में तो हमारी हां सास्त्रों के कारण संस्कारों के कारण घर में आओ तो पैर धो कर आओ भाद धो मंदिर में जाते हो तो नहां करके जाओ सब बहुत सिखाए जाता है सोशल आइजीन के प्रति हम उदासिंद और भारत जैसा देश दुनिया में अगर इत अगरी चीड है मैंने सोचा इसको एक जनांदोलन बना जरा चाहिए और देश को गर्व होना चाहिए हम लोगों को गर्व होना चाहिए यह हमारे देशवास ने इस कारकम को अपना बना लिया और यह नौ करोड टॉलेट बन जाना दो हजार चौदा के पहले थर्टी एट मतलब देश तैयार था और मुझे खुशी है कि देश ने किया है मैं तो कौन होता हूं करने बाला जी देश ने चीज को उठा ली आप अज प्राइम मिनिस्टर आप कभी चिल एकदम अराम करते हैं मतलब कुछ अराम से बैठके यू बैठे गार्डन में सोच रहे हैं पीजिए बड़ा स्वभाव रहा है एक तो मुझे सुभे पांच बेचे चाई पीने की आधत है बिना शक्रा चिनी में लेता हूं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकि आधत नहीं लेता हूं दूसरा मुझे शाम को छह वजे दिन मैं किसी के साथ कर्सी के लिए बैठ मुझे चाय के आदत है ऐसा लगता है मेरी बॉड़ी रिक्वाइर कर रही है लेकिन वो मुझे तब मजाता है मैं च्छत के नीचे नहीं हूँ सीधा आसमौन से मेरा संपर खोना चाहिए खूले में बठा हूँ अकेला बठा हूँ और वहां आराम से चाय पिता हूँ यह लेकिन यह मेरी पसर की काम है दूसरा एक चीज मैंने बहुत की थी और जो जैसे आपने का रिटार्रमेंट के बाद क्या करोगे तो उस काम को ज्याजा करूंगा पहले में रेगुलर करता था कि मैं कभी दिवाली नहीं मानाता था जी मैं दिवाली में चार पाट दिन कहीं चड़ा जाता था और पात दिन के लिए मेरी जो रिक्वार्मेंट रहती थी पानी वगड़ को साथ ले लेता था और वह उठा के लिए उतना ही और मैं पहले रिसर्च करके रखता था कहीं जंगलों में कोई जहां इंसान नहों लेकिन पीने के लिए शुद्ध पानी अव प्रकुति नहीं कुछ नहीं कागज पेंट बीने किताब भी नहीं कुछ नहीं और पांच दिन मैं ऐसे ही अक्यला रहता था प्रकुति को देखना एक प्रकार्द मेरा वो कारकम का नाम था मैं मुझसे मिलने जाता हूं मैं जाता हूं इसा ही मेरा वह मेरी जीन्रे बहुत बड़ी ताकत देने वानी है था लगाया यहाँ पाइव पधे सपीजी सा कबर हो गया है जीजी कि जाती लेकिन बहुत सविक्त बद्ळा यह और मैं उससे बहुत ताकत बता था यह और जो विचाराय आनने देता किरिए विचार को ठेकना कि रिह comment मेरे अधिकि आप यह ने हैu कि आप आप चाए बेचत थे और बाज़े त fourth चाहा है कि में डोनों की गोड़ फादर हम अपनी जिंदगी अपने चाहे प्रेक्षै रहा है बहुत कुछ शिखने को मिलता था हरेके स्वभाव को सबनता था बिनाकरण जो पीने वाला है गुसा करता था डार देता था तेन चीजों को शिखने में बहुत कामाया लेकि एक चीज मैंने बहुत मजयतार है बरीजिन की कि कि मैं जब लोगों हिंदी में बात करता हूं तो बहुत सर्प्राइज करता हूं मुझे हमारे सिकंदर बक्त साथ थे बीज़ेपी के लीडर वो मुझे हमेशा का रहे आप मोधी तु इतनी बड़ी हिंदी कैसे बोल लेता है तु तो बोले गुजू है तेरा मुरार जी वो द रहाय बेद्ग ता तो मेरे गाओं में ऑं जो व्यागता कैंद लेकिन इजम नगारी सीधी जो माल ढटी वो जाद आती है और मुमबयिं में जो भैसों क्या तबेवे रह एक भीजें कुआ अ है कुए जो बैचने बाने लोग है भूँट जब भाइस देते हैं तब भाँ ऐ आतना चौड़ देते हैं कर दिए उनसे बाते करते राया मैं हिचीय कोषीा तो भी तर रहते थे लेंगा देटा मुझे उसकी कानने नौर्थ के कल्चर से परिचायाया तो एक प्रकार से चायने मुझे यह लेंग्वे सिखा दी तो आप यह सौंग की बात आई आप कभी कोई हिंदी गाना गुर्गुनाते हो अखेले हैं गुन तो नहीं होता है लेकिन मैं जब मेरे मन पर जो कुछ गीध ह जोती कलास चलके या यह पवन वेक से उड़ने वाले घोड़े ऐसे जो गीत थे बहुत पुराने तो बहुत अच्छे लगते थे आज के कोई गाने नहीं गुर्गुनाते हो आज तो पता ही नहीं मुझे मुझे आप से बात करके मुझे देश की यह लोगों के लिए काम आ पीच यह भी एक कुछ पल होता है तो जो आप पूते हैं कैसे रिलेक्स होते हो यह भी तरीका है रिलेक्स होने का कि बहुत रिलीफ है